या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्रे यानी नौराते इन नौराते इन नौरातों और दस दिनों के दोरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौर रूपों की पूजा की राती है दसमा दिन तशहरा के नाम से प्रसिद्ध है, नौरात्र वर्ष में चार बार आता है, पौश नौरात्र, चैत्र नौरात्र, आशाध नौरात्र और अश्वनी नौरात्र, नौरात्र प्रतिपदा से नौमी तक मनाया जाता है, नौरात्र के नौरातों में तीन देवियों, म देवी के नौरूपों की पूजा होती है। दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली अर्थात दुर्गा दुर्गति नाशनी। समस्त कष्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी मा दुर्गा सुरूपा। नौरात्र पर्व के दूसरे दिन मा ब्रंभ चारनी की पूजा अर्चना की जाती है। साधक इस दिन अपने मन को मा के चारनों में लगाते हैं। ब्रंभ का अर्थ है तपस्या और चारनी यानि आचरान करने वाली। इस प्रकार ब्रंबचारणी का अर्थ हुआ तप का आचरान करने वाली। नौरात्र में दुर्गा पूजा के अवसर पर विविध विधान है। मा दुर्गा के नौ सरूपों की पूजा अर्चना में आईए जानते हैं दूसरी देवी ब्रंबचारणी के बारे में। बगवान शंकर को पती रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इस देवी को तपस्यारणी अर्थात ब्रंबचारणी नाम से जाना गया। मा दुर्गा की नौ शक्ति का दूसरा सुरूप ब्रंबचारणी का है। यहां ब्रंब का अर्थ तपस्या से है। मादुर्गा का यह स्वरूप भक्तों और सिद्धों को अनंत भल देने वाला है। इनकी उपासना से तब त्याग, वैराग, सदाचार और संयम की वृद्धी होती है। ब्रंभिचारणी का अर्थ तब की चारणी यानि तब का आचरण करने वाली। देवी का यह स्वरूप पून जोतिरमय और अत्यन्त भव्य है। इस देवी के दाएं हाथ में जब की माला है और बाएं हाथ में ये कमंडल धारण के हुए है। पूर्वजन में इस देवी ने हिमाले के घर पुत्री के रूप में जन्म लिया था। और नारग जी के उपतेश से भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। इस कठिन तपस्या के कारण इन्हें तपश चारणी अर्थात ब्रंभ चारणी नाम से जाना गया। एक हजार साल तक इन्होंने केवल फल फूल खा कर विदाए और सौ वर्षों तक केवल भूमी पर रहकर शाक पर निर्वा किया। कुछ दिनों तक कठिन उपवास रखे और खुले आसमान के नीचे वर्षा और धूप के घोर कश्ट सहे। तीन हजार वर्षों तक तूटे हुए बिल्लो पत्र खाए और भगवान चंकर की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्होंने सूखे बिल्लो पत्र खाना भी छोड़ दिया। कई हजार वर्षों तक निर्जल और निराहार रहकर तपस्या करती रही। पत्तों को खाना छोड़ देने के कारण ही इनका नाम अपरना पड़ गया। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम शिल हो गया। देवता, रिशी, सिद्धगण, मुनी। सभी ने प्रमचार्णी की तपस्या को अभूत पूर्व पुन्निक कृत्य बताया, सराहना की और कहा हे देवी, आज तक किसी ने इस तरह की धोर तपस्या नहीं की, ये तुम्ही से संभव थी, तुम्हारी मनो कामना पूर्ण होगी और भगवान, चंद्रमौल, शिवजी, तुम्हें पती रूप में प्राप्त होंगे, अब तपस्या छोड़ कर घर लोट जाओ, जल्द ही तुम्हारे पिता तुम्हें बुलाने आ रहे हैं, मा ब्रमचार्णी देवी की क्रपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती हैं, दु दुरगा पूजा के दूसरे दिन मा ब्रमचार्णी के स्वरूप की उपासना की जाती है, इस दिन साधक का मन स्वाधिश्ठान चक्र में शित्ल होता है, इस चक्र में अवस्थित मन वाला योगी देवी मा की क्रपा और भक्ति प्राप्त करता है, नौरात्र के दूसरे दिन ऐसी कन्याओं का पूजन किया जाता है जिनका विवाह तै हो गया है लेकिन अभी शादी नहीं होई है इन्हें अपने घर बुलाकर पूजन के पश्चात भोजन कराकर वस्त्र पात्र आदि भेट किये जाते हैं प्रतेक व्यक्त के लिए आराधना योग्य श्लोक सरल और स्पष्ट है यादेवी सर्वभूतेश मा ब्रंभचारनी रूपेण संस्थिता नमस्तस्य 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 नमो नमह हेमा सर्वत्र विराजमान और ब्रंभचारनी के रूप में प्रसिद अंबे आपको मेरा बार बार प्रणाम है मैं आपको नमन करता हूँ आपकी पूजा आराधना करता हूँ अगली कड़ी में कल हम बात करेंगे नवरात्र के तृतिय दिन की देवी चंद्रगंटा के बारे में यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आ के मातूर के